अर्ध हल आसन इस आसन में शरीर की स्थिती खेतों की जुताई करने वाले भारतिय हल की अर्ध आकृती जैसी हो जाती है इसी कारण इसका नाम हल आसन पड़ा है पीठ के बल लेट जाएं दोनों हाथ जांगों के बगल में रखें और हतेलियां जमीन पर टिका दें घुटनों को बिना मोडे अपने पैरों को धीरे धीरे उपर उठाएं सर्व प्रतम अपने पैरों को 30 दिगरी तक उठाएं ततपश्चात 60 दिगरी का कोण बनाएं अब धीरे धीरे पैरों को 90 दिगरी के कोण की स्थिती में ले आएं यह अर्ध हलासन की पून स्थिती है इस अवस्था में शरीर की स्थिती नितम्ग से कंधे तक सीधी होनी चाहिए धीरे धीरे अपने पैरों को वापस जमीन पर लाएं ध्यान रहे वापसी की स्थिती में सिर जमीन से उपर न उठे यह आसन गहरे तनाव से ग्रस्थ व्यक्तियों के लिए अत्यंत लाबधायक है परन्तु उन्हें बड़ी साबधानी पूर्वक यह आसन करना चाहिए पीठ के निचले हिस्से के दर्द से पीड़ित व्यक्तियों को दोनों पैरों के साथ इस आसन को नहीं करना चाहिए प्रद से पीड़ी